नमस्कार, वंदे मातरम। दोस्तों, स्वागत है आप सबका SainikPathshala में। आज के इस वीडियो के तीन महत्वपूर्ण जानकारियों को लेकर आया हूं, जैसे आप बोर्ड पर देख पा रहे हैं। दोस्तों, जानकारियां जुड़ी हुई है OROP3 से। पूर्व सैनिकों की एक ऐसी संस्था जिसके संरक्षक खुद माननीय रक्षा मंत्री जी हैं, जिसको भारत के संसद ने स्वीकृति दे रखी है, ऐसी एक संस्था ने OROP3 की मांग को लेकर के चिट्ठी लिखी है। जी हां, आगे चिट्ठी भी दिखाऊंगा आपको। और साथ ही साथ किस तरीके से Sparsh में गड़बड़ झाला चल रहा है, आपको Sparsh का PPO दिखा के समझाऊंगा। और साथ ही साथ दोस्तों, एक विश्वसनीय न्यूज मीडिया के हवाले से यह जानकारी सामने आई है कि July 2024 से हमारा DA/DR बढ़ के कितना हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों, आगे बढ़ते हैं, सभी जानकारियों को हासिल करते हैं। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों, मेरा हमेशा की तरह आप सबसे आग्रह है, अगर SainikPathshala चैनल का वीडियो आप पहली बार देख रहे हैं या अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल के साथ जुड़े रहने के लिए, इसका हिस्सा बने रहने के लिए और आपसे जुड़ी हुई भरोसेमंद जानकारियों को पाते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहली जानकारी, इकोनॉमिक टाइम्स के आंकड़े July 2024 से 4% DA की होगी बढ़ोतरी। दोस्तों, वैसे तो DA/DR की जो बढ़ोतरी होती है वो होती है AICPIN के आंकड़ों के आधार पर। अब पिछले दो क्या तीन महीने हो चुके हैं, अब तो तीन महीने से सरकार ने AICPIN के आंकड़ों को जारी नहीं किया, फ्रीज करके रखा हुआ है। तो ऐसे में हमें यह पता नहीं चल पा रहा है कि July 2024 से हमारा DA/DR कितना पहुंच जाएगा। लेकिन पिछले दिनों अमर उजाला ने भी यह जानकारी दी थी और अब की बार इकोनॉमिक टाइम्स, जो कि एक बहुत ही भरोसेमंद और विश्वसनीय अखबार माना जाता है, खास करके फाइनेंशियल चीजों को लेकर के, तो इकोनॉमिक टाइम्स की तरफ से यह जानकारी सामने आना दोस्तों कि DA/DR July 2024 से 4% बढ़ जाएंगे, कहीं ना कहीं महत्वपूर्ण है। अब जो खबर आप देख पा रहे हैं इकोनॉमिक टाइम्स के हवाले से जो खबर सामने आई है, उस खबर में यह बताया गया है कि July 2024 से केंद्र सरकार केंद्र के कर्मचारी और पेंशनर्स के लिए 4% DA/DR में बढ़ोतरी करने जा रही है। हालांकि जब AICPIN के आंकड़े सामने आएंगे तब यह खबर और पुख्ता होगी, लेकिन इकोनॉमिक टाइम्स की तरफ से दी जाने वाली इस जानकारी को कहीं ना कहीं हम एक आधार मान सकते हैं और July 2024 से हमारा DA/DR 4% की बढ़ोतरी होगी, ऐसा हम आस लगा सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं अगली जानकारी की ओर। दोस्तों, Sparsh के टेक्निकल समस्याएं खत्म होने का नाम नहीं ले रहे। सोया हुआ Sparsh के Technical Team और सोए हुए टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज के सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स। जी हां दोस्तों, Sparsh में जो टेक्निकल सपोर्ट देना है वो टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज द्वारा देना है, यानी कि टाटा के जो सर्विस, जो सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स हैं वो Sparsh के ऊपर काम करते हैं, उन्होंने ही बनाया है Sparsh को। तो ऐसे में Sparsh के अंदर जो आए दिन खामियां दिखाई दे रही हैं वो कहीं ना कहीं सवाल खड़े कर रहा है कि कहीं Sparsh की जो Technical Team है या जो टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज के जो इंजीनियर्स हैं, क्या वो उस पर काम नहीं कर रहे हैं, क्या वो सो रहे हैं? क्योंकि एक ही तरीके की खामी बार-बार जब आ रही है तो ऐसे ही सवाल खड़े होंगे। चलिए मैं आपको Sparsh का एक PPO दिखा के समझाता हूं। दोस्तों ये एक कॉरिजेंडम PPO जो Sparsh द्वारा जारी किया गया है। अब इस PPO में मैं आपको Sparsh के टेक्निकल प्रॉब्लम के हद समझाता हूं। अब ये जो PPO है नायक वाई ग्रुप के नायक का पेंशनर का PPO है। 16 साल 4 महीना 3 दिन उनकी क्वालिफाइंग सर्विस है। 2013 का ये रिटायरी होने की वजह से उनको एमएससीपी लागू है। 16 साल सर्विस पूरी हो गई उनकी तो उनको एमएससीपी लागू है, एमएससीपी हवलदार का उनको पेंशन लागू है। तो बहुत जद्दोजहद करने के बाद, बहुत बार ग्रीवेंस लेटर लिखने के बाद रिकॉर्ड ऑफिस ने उनका एमएससीपी एडजस्ट कर दिया। एमएससीपी एडजस्ट करके पीओआर के थ्रू से पीसीडीए को भेजा गया और पीसीडीए ने भी बाकायदा इस PPO को जारी किया। अब ये PPO मैं आपको दिखाता हूं कब का जारी किया गया है। ये PPO आप देखिए, ये देखिए 23 मई 2024 का ये PPO है और उनका जो पे लेवल वगैरह देखिए L5 कर दिया गया है। नेशनल पे लेवल में जो पे मैट्रिक्स है उनका L5 कर दिया गया और कई सारी चीजें बदल दी गई है। और उसमें सबसे बड़ा बदलाव ये देखिए, उनका जो पेंशनर एमएससीपी ग्रांटेड पहले नायक ग्रेड था ओल्ड वैल्यू, और न्यू वैल्यू में उसको हवलदार ग्रेड कर दिया गया है। यानी कि इस PPO के जरिए 23 मई 2024 को जो PPO जारी किया गया है, इस PPO के जरिए उनका नायकी का पेंशन को बदल करके हवलदार ग्रेड में कर दिया गया है, जैसे आप यहाँ पर कॉरिजेंडम PPO के डिटेल्स में देख पा रहे हैं। अब यहाँ पर महत्वपूर्ण चीज आप देखिए, सर्विस पेंशन, और सर्विस पेंशन कितना है, 20,107 रुपए एक नायक का सर्विस पेंशन। दोस्तों हम अपना जो भी, अ, एमएससीपी वगैरह लड़ झगड़ के क्यों एडजस्ट करवाते हैं, ताकि हमारे पेंशन में बढ़ोतरी हो। अब सब कुछ तो बदल दिया, पे लेवल को भी जीरो फाइव कर दिया, सब कुछ बदल दिया, लेकिन जो बेसिक पेंशन जिसके लिए पेंशनर जद्दोजहद करते हैं वो 20,107 है। यानी कि ये नायक का पेंशन है, सोलह साढ़े सोलह साल के नायक का पेंशन है। अगर हवलदार का एडजस्ट कर दिया होता तो इक्कीस हजार सात सौ बयासी रुपए यहाँ पर पेंशन होना चाहिए था। तो कहीं ना कहीं सब कुछ एडजस्ट तो कर दिया, लेकिन पैसे की जब एडजस्टमेंट की बारी आई तो वही नायक वाला छोड़ दिया। तो कहीं ना कहीं टेक्निकल प्रॉब्लम्स की यह हद है, जिन चीजों को सही करना चाहिए, जिन चीजों को एडजस्ट करना चाहिए उनको तो किया नहीं और बाकी सारी चीजें बदल करके रख दी। तो आप सबने PPO देखा दोस्तों, कहीं ना कहीं इस तरीके के टेक्निकल प्रॉब्लम्स को Sparsh द्वारा, उनके टीम द्वारा, टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज के जो इंजीनियर्स हैं उनके द्वारा संजीदगी से लेते हुए इस खामी को दूर करने की जरूरत है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगली जानकारी की ओर। OROP3 को लेकर के इंडियन एक्स सर्विसेज लीग का department of ex service and welfare के सचिव को खरी खोटी।
दूर करें OROP 3 की विसंगतियां, 1 जुलाई 2024 से बिना देरी किए लागू करें OROP 3 और जारू, जारी किए जाए OROP 3 के Table. चलिए सीधे हम लेटर देख लेते हैं। दोस्तों ये एक लेटर है, इंडियन एक्स सर्विसेज लीग द्वारा लिखा गया ये लेटर है। अब इंडियन एक्स सर्विसेज लीग जो है पूर्व सैनिकों की एक बहुत बड़ी संस्था है, जिसके पैट्रॉन इन चीफ खुद डिफेंस मिनिस्टर हैं, यानी कि संरक्षक, सबसे बड़े संरक्षक खुद डिफेंस मिनिस्टर हैं। और जो पैट्रॉन्स हैं यानी कि जो संरक्षक हैं वो chief of defence staff, chief of army staff, chief of air staff और चीफ ऑफ नेवल स्टाफ हैं। और दोस्तों प्रेसिडेंट इनके देखिए ब्रिगेडियर इंदर मोहन सिंह, यानी कि आईईएसएल जो इंडियन एक्स सर्विसेज लीग है ये बहुत बड़ी संस्था और पुरानी संस्था है। इसको जो है आप यहां पर अगर देखेंगे established by a resolution of Lok Sabha, यानी कि लोकसभा में एक प्रस्ताव पारित करके इसको एस्टेब्लिश किया गया था ex Indian ex services league को। और आ, किसने किया था? By field marshal K M Cariappa and general K S Thimayya. यानी कि दोस्तों बहुत बड़ी संस्था। अब इस संस्था ने वन रैंक वन पेंशन को लेकर के डॉक्टर नितेन चंद्रा जो कि आईएएस सेक्रेटरी ईएसडब्ल्यू हैं, उनको ये लेटर लिखा है, जो बेहद महत्वपूर्ण लेटर है दोस्तों। अब इस लेटर में बहुत महत्वपूर्ण बिंदुओं को जो है टच किया गया है, बताया गया है और सामने रखी गई है, जैसे आप देख पा रहे हैं। सबसे पहले तो इस लेटर में माननीय सुप्रीम कोर्ट का उस जजमेंट का हवाला दिया गया है जिसमें OROP 2 को रिलीज करने के लिए सुप्रीम कोर्ट ने फाइनल आदेश सुनाया था। और इसी जजमेंट में माननीय सुप्रीम कोर्ट ने OROP 3 के इक्वलाइजेशन को देरी ना करने का भी आदेश दिया था। आगे government of India ministry of defence का 3 फरवरी 2016 का भी लेटर का जिक्र है यहाँ, और साथ ही साथ दोस्तों OROP 2 का जो Table जारी किया गया जो लेटर है उसका भी इसमें जिक्र किया गया। और यहाँ पर सबसे महत्वपूर्ण बात यह है, देखिए, as you are aware that 5 years equalisation OROP is due on 1 July 2024, the last equalisation was done on 1 July 2019 but was delayed by 4 years. यानी कि आपको पता है, सेक्रेटरी साहब को बताया जा रहा है, आपको पता है कि अगला इक्वलाइजेशन यानी कि OROP 3 1 जुलाई 2024 को ड्यू है और पिछला इक्वलाइजेशन 4 साल देरी से 1 जुलाई 2019 से दिया जाना था, लेकिन 4 साल देरी से दिया गया। We are aware of anomalies in the equalisation done 1 July 2019 and a number of veterans have gone to the courts in this regard. यानी कि बहुत सारी विसंगतियां OROP 2 में रह गई थी, जिसकी वजह से कई सारे पूर्व सैनिक कोर्ट का रुख कर रहे हैं। In the past 1 year we at IESL approached the services headquarter and the secretary of DESW as also the Raksha Mantri to resolve the anomalies. Sadly, not one of our communication was replied by anyone. Notwithstanding this, the veterans have no option but to go to the courts and most have obtained.
A favorable verdict from the courts. If you feel this is the way forward, we have nothing to say. यानी कि कई सारे ऐसे विसंगतियां OROP में थी जिनको लेकर के हमने जो रक्षा मंत्रालय और सर्विसेज के जो हेडक्वार्टर्स हैं उनको हमारी तरफ से गुहार लगाई, लेकिन किसी ने भी हमारी नहीं सुनी। और इसको लेकर के कई सारे पूर्व सैनिक कोर्ट में गए और माननीय कोर्टों से अभी जो जजमेंट आ रहे हैं वो जो पेंशनर हैं, जो पूर्व सैनिक हैं, उनके फेवर में आ रहे हैं। तो अगर आप ऐसे ही चाहते हैं कि ऐसे ही हमारी एनोमलीज, ऐसे ही हमारी गलतियां सुधर जाएं, तो यही सही। आगे पांच नंबर पैराग्राफ में बोला गया है, may I request you to have the tables published well in time and new pension be implemented with effect from 1 July 2024 without any anomalies. यानी कि हम इसलिए रिक्वेस्ट करते हैं आपसे कि जो Table 2024 जुलाई से जारी होने हैं वो Table जल्द से जल्द जारी कर दिए जाए और जल्द से जल्द OROP3 का डिक्लेरेशन कर दिया जाए। यानी कि दोस्तों ये एक पूर्व सैनिक संस्था जो कि बहुत पुरानी और महत्वपूर्ण पूर्व सैनिक संस्था और गवर्नमेंट द्वारा एस्टैब्लिश्ड, गवर्नमेंट द्वारा रिकॉग्नाइज्ड पूर्व सैनिक संस्था होने की वजह से इनके द्वारा रखी गई इस मांग का शायद आ, कुछ ना कुछ वैल्यू दिया जाएगा। तो आप सबने देखा दोस्तों, एक बहुत ही पूर्व सैनिकों की पुरानी संस्था आईईएसएल, जिसने अब department of ex serviceman welfare को यह मांग रखी है कि विसंगतियों के बगैर और जल्द से जल्द OROP3 को लागू कर दिया जाए। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इन्हीं जानकारियों के साथ आया था। आगे और कोई जानकारी दायक आपसे सरोकार रखने वाला विषय लेके मैं फिर से हाजिर हो जाऊंगा। तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।